नमस्कार नेक्साइन न्यूज देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूँ किरन यादव हम आपको बड़ी जानकारी दे रहे हैं पश्चिम बंगाल के पूरवी मेदीनीपूर में वीती रात सोरदार धमाका हुआ है धमाके में कुछ लोगों के खायल होने की खबर है और बताया ये भी जा रहा है कि ये धमाका टी मसी के एकनेता के घर पर हुआ है धमाके के बाद आसपास के इलाके में हडकम्प मच गया है और समाचार एजिंसी एनाई के मुताबिक ये धमाका भूपती नगर साना इलाके के अरजुन नगर में दीमसी के बूत अध्यक्ष राजकुमार मन्ना के घर पर हुआ है धमाके की वज़े का अभी कारण नहीं पता लग पाया है लेकिन पुलिस इस मामले की जाच में जुट गई है और हम आपको बताते चले कि पूरवी मेदीनिपूर में मुख्य मंतरी ममता बेनर जी के भतीजे अभिशेक बेनर जी की रैली होने वाली थी रैली कोंटाई के कॉलिस ग्राउंड में होनी थी कोंटाई भारतिये जनता पार्टी नेता शुबेंदू अधिकारी का गड़ है इस वक्त की बड़ी जानकारी हमने आपको दी है कि मुख्य मंतरी ममता बेनर जी के भतीजे अभिशेक बेनर जी की मेदीनिपूर में रैली से पहले बड़ा धमाका हुआ है और टीमसी नेता यहाँ पर खायल हो गया है बड़ी जानकारी इस वक्त की यही है फिलाल के लिए इस स्पोर्ट में बस इतना ही